वो नमो नमो विद्यार्थी मित्रो आज हम कर रहे हैं स्टांडर्ट 10 संस्कित का गद्यम नमो 19 नाम है सत्यम मयुरह साचेज मोर्च है यह जो चेप्टर है वो बहुत ही खुबसुरस है विद्यार्थी के लिए स्टुडेंट की लाइफ के अंदर यह एक बहुती बड़िया एक एक्जांबल है सिख देता है ऐसा बहतरीन यह चेप्टर है क्या है इस चेप्टर में चेप्टर नंबर 19 सत्यम मयुरह आपके सामने आपका सर, मित्र, मैंदर जूशी पेश कर रहा है संस्कुत ना रूप को दस प्रकारना चेप्टर है तेमानों एक प्रकार चेप्रहसन आ प्रहसन एक कांकी होई चेप्टर है प्रहसन ने मले चेप्टर लाव विद्वानों न मते आना रच्चेता श्री बूधायन जी कवी छे एववान्वमा मावेचे केटला विद्वानों आ रच्णाने कोई अज्याद करता चे एवव पन कहें चेप्टर है आपने आप बूधायन कवी अथ्वा तो अज्याद करता चे इस तरह से आपको बौड एक्जाम में पूछा जा सकता है तो प्लीज इसको अंटरलाइन करिएगा आपने रच्णाकार इस विशन चोथी शतापदी के अंदर हुआ था और प्रस्तुन जात्याट्यां प्रहसन बहुती खुपसरत सा है देखते क्या कहना चाते इसके अंदर ये जो प्रहसन है उसके अंदर बहुती बढ़िया तरीके से बताया गया है के गरीब परिवार के अंदर जिन्मा हुआ शांडिल्या शरलता थी खावनू मड़ी जशे ऐसी भावना थी घर छोड़ देता है बोध सादू बनी जाये छे परन्तु अही पर वारमवार उपवास करवाना हुआ थी शांडिल्या बोध सादूनों वेश छोड़ी अने एक योगी साथे शिश्य बने छे अही पन ठावमा रसा जोई छे पैना गुरू सतक भणवानी फरज पाड़े छे रोज भिग्षालेवा माटे नगर मा आवता गुरूने शिश्य एक दिवस समय मरता नगर नी बहार आवेला एक उध्यान लेक बगीजामा डेसी अने भणवा माटेनू कहे छे बनने जण जारे बगीजामा प्रवेश करे छे ते समयनू आद्रश्य खुब सारी एते बताव माविलू छे हमीशा विद्यार्थियो कोई नू कोई बाहनू बाजी बनावी अने पोताना जीवन मा आलसने नोत रहे छे शांडिल्यानी अहिया आज बाहने बाजी ने हास्त रिते पिरसे छे हासावात पर्थियाकर ने ए जरूर क्याला हो छे के बालकण मा घणा एवापन संसकारों अपना माता पिताय आपेला हो छे जे गणी वकत बाहना करवा हुआ गंबीर दानी असरोज हुआ मले छे शरुआ उस इस प्रकार से है शांडिल्यह भू भगवान हो इदम उध्यानम भगवान का मतलब होता है महराज आप भगवान भी ले सकते हो इदम उध्यानम यहाँ पर जो मू दिया हुआ है वासम डिजोइन कर सकते हैं संदी डिजोइन किस इस प्रकार से होगी इदम मु का दो पार्ट में डिवैड करेंगी म हलन्त वाला प्लस यह जो उ दिया है उसका उ अलग से तो इदर के साड में हलन्त वाला म आ जाएगा तो इदम होगा और ये उ जो है इदर के साड में आएगा प्रविश्यत अग्रह शांडिल्यको सन्यासी केते कि बेटा तुम पहले प्रवेश करो अग्र तमल आगल तुम आगल जो प्रवेश करो शांडिल्यक केते है कि हे भगवान एत पूरत प्रवेश तू हे भगवान, हे महराज, सबसे पहले पूरत, पहला तम्मे प्रवेश करो प्रिवाज का संऩी पूछता है कि मर्थ हम यहाँ पर भी हम दो पार्ट में डिवैड करेंगे संधी को म से डिजोइन करेंगे, तो मो को इस प्रकार से डिजोइन करते हैं म अलन्थ वाला प्लस अ आयेगा म हलन्थ वाला प्लस अ इसे इक्वल तू कंप्लीट म बनता है तो हलन्थ वाला म इधर आएगा डेखेज किम और इधर की सैड में आएगा अर ठम शाम आटे किम अर्थम आधेखेखेखे ओध्यान ने जोए छे तरहें परिवाज़ रके हैं चालों बेटा तो वें प्रवेश करो पहला परन्तू शांडिले लगेते के नई सबसे पहले आप प्रवेश करो पच्छी हुँ परिवाज़ गाए क्यों शामाटें तो शांडिले उसको बहाने बाजी करते भें बताता है કે પોરાણિક્રાંયને જાણવા વારી મામમ મારી માતું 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 તેની પાસ્ંતેતેંએ पुराणों जाननार मारी माताय मार पासेती साम्ड़ेलोतु कि आसो पालव ना जाड़नी पाचल व्याद्रह मला वागरेतो होए छे आथी ततह भगवानेन पुरत्ता प्रविश्यतु यति हे महराज तमें पहला प्रवेश करो अहम प्रुष्टत प्रविश्यामी मुत मारी पाचल अतों तुमरी पच्छी प्रवेश करीश्यामी इसका ट्रांस्टिशन देख लेते हैं शान्डिल्य एक महराज आ भगीचो छे सन्यासी कहते हैं तुँ आगर थी प्रवेश कर शान्डिल्य आप श्रि पेहला प्रवेश करो पाचल थी दाक्रिथाओ छी सन्यासी कहे शा माटे, शा निल्या कहता है कि पुराणों जान्नारी मारी माता पासेति में सामढ़ी हुछे कि अश्योक ना पांद्रावनी पाछल छुपाई ने उभेलो वाग रहे छे, तो आप आगल प्रवेश करो, हुँ पाछल दी प्रवेश करो छू, आगे बढ़ते हैं, आगे सन्या से जी प्रवेश करते हैं, ततह, उसके बाद प्रविशती शान्डिल्या, उसके बाद शान्डिल्या प्रवेश करता है, अभी हाँ, अभी हाँ, अरे रे, व्याद्रण गुरुई तो स्मीही, अब यहाँ पर वापिस संदिक देखते हैं, यह जो है, that is silent da है, उसको अंग भी कहते हैं, उसके आगे हमेशा ओ दिखाए देता है, यह जो होता है, उसका हमेशा विसर यानि किस तरह से डबल डॉट बनता है, जब संदिक देखते हैं, तो ओ का डबल डॉट बनता है, तो आंसर बनेगा, गुरुही त, और त के बाद डबल डॉट, गुरुही गुरुही तह अस्मी, यहाँ पर दूसरा भी दिया हुआ है, ओ का डबल डॉट बनाएंगे, गुरुही तह प्लस डब का अ बनेगा अस्मी, इस तरह से लिखा है, यह शांडिया है, वो कहता है, आखे बन कर दी है, और वो जोर से चिला रहा है, शायद उसके सर के उपर से एक मूर, एक पिकोक निकला है, शायद उसका फैदर या उसका पाउं, वो मूर का, वो शांडिया को लग जाता है, यह शांडिया आख बन करता है, जोर से चिलाता है, और गेता है, व्याद्रेन गुरुही तो स्मीही, वागे मने पकड़ी लिदू, मूचन मा, व्याद्रत मूचन मलब छोड़ाओ, संकट मोचन, आपने नाम सुनाओगा, मनमान जी को संकट मोचन कहते है, इसले कहते है, यह संकट से चुड़वाते है, चुड़वान मलब मोचन, मोचन मा, मा मलब मने, व्याद्रत मूखात, मने वागना मूखात, मोड़ा माती चुड़ाओ, अना एदम खलू रुधिर प्रस्तवती कंठा तह, कंठा मलब गळू और रुधिरम मलब लोही, खुन, मारे गळा माथी लोही वही रही हो छे, परिवाजय का सन्यासी केता है, शांडिल्य न भेतव्यम न भेतव्यम, डर नहीं, डर नहीं, मयूर खलू एशह, खलू मलब खरेखर मूर, एटो खरेखर मूर छे, शांडिल्य वापिस एक क्वेशिन पूजता है, सत्यम मयूर हो, साचेज मूर, परिवाजय का, हक्षिनी का मलब खरेखर मूर होए, तो हमारे आखने, खो लोजू, उसका टांस्येशन को चत्रका करिकार से सन्यासी भले त्यारे रवेशे छे प्ची शांडीलिया दाखेल थाये छे शांडीलिया हायरे मने वागे पकड़ियो चे मने वागना मोडमाति छोड़ा ओं मना आत्नी मांफक वाग मने खाए रही स आगे चक्तर बड़ाते हैं और उसके अंतर बताया गिया हैं प्रिवाज जका पतितंग इवं काला खालान तरह तह यदि मूर छे तो उमारी आँख खोलू छो इस तरह से यहां पर बताया गया है उसके पांस दूसरा भी जवाब है और वो बहाने बाजे करता है कि दासी पुत्र व्याद्रे मलवागे मदियन में जारे आग खोली तो मूर नुरुप धारण करी ने पलायनते दूसरी बाज बताई कि एक्चुली था तो वो वाग ही परंतु में आग खोली ना तो वो वाग बनकर पलायनते बाग गया ही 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 ऐसा करके वासता है फिर वो उध्यान को देखता है उध्यान के पेड है प्लांट है उसको देखता है चंपक एक प्लांट का नाम है यहाँ पर आठ अलग अलग प्लांट्स एंड पेड के नाम बताए है चंपक, कदम, सक्तपरण, चंदन, टगर, खदीर यानि खेरनु जाड कदली समवर्किनी यानि की केड़ानु जाड मालती लता मंडब, लता मलब क्रीपर के जो टेंट वगेरा होते है बूँ मनीतम सुहाव महू मलब सुखदाय चे, रमणिय मलब सुंदर चे, खलू मलब खरेकर इदम उद्यानम इस तरह से पताया गया है कि ये उद्यान जो है वो खरेकर बहुती सुंदर है परिवाजय का सन्यासी कहते है, मुर्ख, ख्षणे, ख्षणे, ख्षणे आम अपे, शरीरे, की ते रमणियम, ये जो शरीर है, वो ख्षण ख्षण, हर रोज कुछ परिवर्तम करता है और इसके अंदर क्या तुम्हें अच्छा लग रहा है, आवच्ष, आगच्छ वच्ष, आबाजू आओ पुत्र, पठतावत, आपने भणिये शान्डिले कहता है, न तावता पठ शामी, नहीं, मारे भणू न थी परिवर्तम किम अर्थम, शाम आटे, तो शान्डिले वापे से क्वेशन पूरता है, पठनस्यतावतम अर्थ ग्यातमी, शामी, सौथी बेला, मने भणूआ थी थता फाइदा होई, ये मने समझाओ, कि जूँ भणूआ बेसू, तो शाम आटे, ये न थी शूँ मने तो यहाँ पर उसका ट्रांस्योशन दिया है, सन्यासी के भले, हाई रे दासी पुत्रवाग, मारा डर ने लिदे, मूर्नू रूप लईने, नासी गयो, भागी गयो, ओहु, चंपक, सब्तपरणी, चंदन, टगर, खेर, अने केल्थी छवाएलू, मालती नी वेलना मंड़ सन्यासी, मुर्ख, प्रतिक शनक्षेन थता आ घसाता शरीर मा, तिने शू रमणिया लागया छे, आउ बत्स, आउ पुत्र, पहला भण, शाणिया केता है, हू नहीं भण, शाणियासी केता है, शामाटे, शाणिया, प्रतम हू भणतर नो अर्थ जानवा मां आगो छो, यह पर उसका जवाब देखते हैं, सन्यासी जी, परिवाजका, पठीतम, पाठे, अपी, काला, अंतरे, विग्यतम, भवन्ती, पठना, अर्फ, तस्मात, पठतो, जे भणवा माटे बैसेला हूए छे, एक्चुली एने पन खबर ना थी होती, के आप आप, अपने जीवन मां, किस तरह से काहां पर काम आएगा, काला अंतरे, विग्यता हा, समय के हिसाब से उमें काम आएगा, इसलिए अभी, पठने के लिए बैठो, तस्मात, पठतावा तह, शानी जया, पठने नके भविश्यती, बनवाती श्यूं फाइदोत होचे, परिवाज जायते दुरूबं, विध्या के बिना, जो निरंतर मिलने वाला सुख है, वो तुमें प्राप्त नहीं होगा, हतो, इसलिए धर्म, अर्थ, अने मुक्षमाटे, विध्या प्यास करना, बहुत ही जरूरी है, इस तरह से आपर, कहते हैं, कि ये जो है, इसके अंदर, तुमे सारी चीजे प्राप्त हो सकती है, इस तरह से याँपर बताते हैं, कि हुँ नहीं भन, बले शा माटे, प्रतमू भनतों अर्थ जानवा मागो छू, सन्यासी केते, पाठ ने जे लोको भनी गया छे, ते लोको ने पन, पाठ नो अर्थ समय आवे जान आवतो होए छे, ते त ग्यावगर, मनुष्य ने निश्चिन्थ छे के सुप्राप्त तत्युना थी, हाथी, धर्म, अर्थ अने मुक्ष माटे, विद्याभ्यास करोजु जोईए, इस तरह से बहुती बहतरीन तरीके से ये चेप्टर, यानि कि बोधायन जी ने हमें जो पेश किया है, वो सही मे प्रशन सनिय है, अब इसके थोड़े अर्थ की जानकारी लेते हैं, क्या बताना चाहते हैं, शांडिल्य शिष्य का नाम है, व्याद्र मलवाख, मयूल मलमूल, पुराणिक्या, मलब पुराणोना अभ्यास करनारी या था पुराण जाननारी, या पर शांडिल्य की मा को ब विशेशन, सुखा वहम रमणियम, विशेशन जो होता है जिसको हम एक्जेक्टिव कहते हैं, परमेशा एक्जेक्टिव दोनों सिमिलर होता है, बुजाती काम सुमझे, के कालो, छोकरो, तो उसमें अडो आया, तो छोकरो में भी ओ आया, काली, छोकरी, अडी आया, एन में ही आया, तो छोकरी में भी इकारांगाता है, इस तरह से सुखा वहम रमणियम, वुद्ध्यानम, इसी तरह से क्षिण माने शरीरे, अवियव है, अग्रतह आगल थी, पूरतह सामे थी, पुष्टतह पाचल थी, अविहा, दुख मिश्रित आश्चरे करवा माटे, अरे रे हायरे, ऐसा शब्द है, अथकिम, हास्तो, श्टोशू, चंदतह, भले, सारू, मरजे मुझे, अविहा, दुख से ही बुलते हायरे, अरे रे, एंतावत, मतलब तेटलू, अथवा तेप्रमाने, यहाँ पर कुछ हमें संधी दी गई है, अश्यो का पल्लवान, अरुरुद् के हिसाब से लिया गया है, क्योंकि यहाँ पर हमें व दिया हुआ है, अगर स्टार्टिंग होता है, तो यहाँ पर हमेशा डबल डॉट यहने के विश्रक का ओकारांद होता है, जब यहाँ पर अकारांद है तो, प्रतिवस्ति इती ही, तो यहाँ पर ती से डिजोइन किया एक साइट छोटी वी है और एक साइट बड़ी ही that is स्वरसंदी है गुरुभी तोसमी ही हमने आगे किया है यहाँ पर ओका डबल डोट निक विसर्ग बनाया यहाँ पर डखा अ बनाया अनाथ इवह अकारांध एको डिजोइन किया है खादी तोसमी ही ओका विसर्ग बनाया दखा अ बनाया है उत्रो व्याद्रो मयम उत्रह व्याद्रह मदें पतो धर्म अर्थ कामुक्षा विद्या व्यासेन पतह उकारांध का डबल डोट है और यहाँ पतह दिया है इस तरह से बहुती इजी इसके अंदर संदी दी हुई है समास भी काफे अच्छी है उसी तरह स इसके अंदर अर्थ जो दिये गए है वो भी बहुती बहतरी तरीके से इस्तमाल किये गए है यहाँ पर कुछ संस्कित पशांसर है कुट्र निरुद्दह व्याद्रेन पुद्यारेन प्रतिवसती अशूक पल्लवा अनुरुद्देम व्याद्रेन प्रतिवसती ही यह जो स प्रवेश करता है तो उद्यान के अंदर परिवाज्रकह यानि कि सन्यासित प्रवेश करते हैं। पुराणोंने जानना शांडिलीने माए शांडिलीने कहलो अतू कि अशुक ना पांदरानी वच्छे संतायलो वाग उद्यान माराये छे। आती शांडिलीया उद्यान मा प्रवेश करवा माटे भई अनुभोत आतो। पुताने वाग पकड़ियो छे एम मानी अने शांडिलीया केवी भूमो पाड़े छे। आती शांडिलीया करेलू उद्यान वण शुषोवित आ उद्यान करेकर सुकदाई छे। पार्टणो अर्थ क्या रह समझी शके छे। ज Care लोको पार्थोival भणी गया हो तेने समय आविये जमेश पार्ट्णो ऑर्षत और समझाय छे। आन्ने विद्या प्राश्त वाज अपने शूइप्राप्त ठाए। Sanskrit तो Sanskrit जो question answers आते हैं वो एक-एक mark के आपको पूछ जाते है चार, इसके कहां से वो आपको चार mark के आते हैं और शांडिलियम के द्वारा ये खुब सुरसा जो chapter है वो एक drama होने के कहां से इस सबसे easiest ये drama यानि कि नाटक है इसके अंदर से आपको guaranteed transition आएगा और इतना easily आप transition के चार mark भी score कर सकते हो तो चार transition के चार गुज़ाती तो 10 mark गुज़ाती तो गुज़ाती और चार mark संस्कित तो संस्कित इस तरह से कर देखने जाए तो इसमें 18 marks है अगर इसमें से short note भी पूछी जाए तो शांडिले की short note आपको पूछी जा सकती है तो आप इस तरह से learning करने बैठो तो इसमें 20 जितने question answers पूछे जा सकते हैं बुधायन के बारे में पूछ सकते हैं अग्याद करता के बारे में पूछ सकते हैं और इसके इलावा भी आपको यहाँ पर जो दिया गया है part का नाम, chapter का नाम और साथ में book का नाम यह भी पूछ सकते हैं आप इसको बहुत ही अच्छी तरह से easily learn कर सकते हैं and share करियेगा अगर आपको यह अच्छा लगे तो उसको subscribe करियेगा और bell icon दबाएं ताकि आपकी तरह दूसरों को भी यह प्राप्त होता रहे share करियेगा, comments जरूर करियेगा क्योंकि मुझे लगता है comments करना एक अच्छे student के आदत है ताकि हम अच्छा और better हम और वीडियो आपको बना के दे सकते हैं आपका मैंदर जोशी, नमस्ते